किसी ने क्या खुब कहा है दोस्तों जो हो गया उसे सूचा नहीं करते जो मिल गया उसे खोया नहीं करते हासिल होती है उन्हें सफलता जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते जहां दोस्तों इस बात में जिद्ध सचाई है उस सचाई को जानने के लिए आच्छम आपके साम हमने एक ऐसे वक्ति की कहानी बताएं जा रहे हैं जानकर आप सूचेंगे कि वाकई हर किसी की जिन्दगी में इतनी मुश्किले आती है कहते हैं यदि आप अपने सबसे बड़े सपने को पुरा करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं तो यकीन कीजिए आप वो नहीं कर रहे हैं जिसके लिए आप इस दुनिया में आया हूँ दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ऐसे वक्ति के बारे में जानेंगे जो हम सभी के लिए एक मिल्साल है जिन्हों ने हमें ये बताया कि सक्सेस पाने के लिए कोई सही उमर ये सही समय की ज़ुवत नहीं होती ये वक्ति है करनल सैंडर्स सैंडर्स का जन्म 9 सितंबर 1980 को हुआ था पिता का नाम विल्बर डेवी था वट की मा का नाम मार गे जहां पांट साल की उमर में पिता की मौत हो गई तब ये 12 साल की थे उनकी माने दुसरी साधी कर ले 13 साल की उमर में सैंडर्स घर से भाग गए 17 साल में उन्हें बढ़ाई छोड़ दी तब तक ये चार जॉब से भी निकले जा चुकी थे 18 साल की उमर में उन्हें साथी कर ले एक साल बार वो ये पिता पर बन गया चार साल तक उन्हें ने कंड़क्टर की नौकरी की लेकिन वो भी छोड़ दिया उन्होंने आर्मी भी जॉइन किया लेकिन वहां से भी निकाले गए 20 साल की उमर में उनकी फाइब ने उन्हें शूड़ दिया इसकी बाद उन्होंने एक हूटल में बावर्ची का काम किया अपनी खुद की बेटी से मिलने के लिए उसे किडनेप भी किया लेकिन वहां भी वे नाकाम्याब 스нов है जब वे रिटार होनब के तोर पर उंहें 105 डॉलर मिला तो अपनी जिंदिके से पसे उदास होकर हार गये अपनी जिंदिके से हार कर उन्होंने कई बार आक्वित्जिया करने की कोशिश की लेकिन वहां भी वे नाकाम नाकाम्याब रहे हैं एक बार वे उधास बटी सोच रहे थे क्या मेरीजित की इतनी भी बेकार है तब उन्हें एक आइडिया आया वे एक बहुत अच्छे कुख थे सौट डॉलर में से 27 डॉलर की लागत लगा कर हुए बिस्नस बने हैं वे चिकन फ्राई करके गलियों में गोमकर बैस Speaker बैसते थे। वे अपने सब्सक्राइब की रेसिपी लेकर कई रेस्टराउंट के मालिकों से मिली लेकिन लोगों ने हुन हुए लोगों ने उसे प्रव uneasy कार दिया अंता पहुंने कई बार हार अमीर बनने का सपना लेकर चल रहे थे तरह सोची जो आपनी अपनी जिंदिकी से हार कर आत्मत्या करने के कोशिश कर रहा था वो 82 साल की उमर में मिलियनियर बन चुका था ये कोई और नहीं के अपसी के को फाउंडर करनल सैंडर्स है आज के अपसी के पीस हजार से जादा रेश्राण एक सो देश देश में फैले हुए है जिसकी सालना आय एक सो उन्तीस मिलियन डॉलर से भी ज्यादा है इससे हमें सीख मिलती है दोस्तों जिंदगे के किसी भी मोर पर हार नहीं महांने चाहिए हारना या जीतना हमें नहीं में अपनी महनत पर यकीन करना चाहिए देखिए सफलता हमारे मुठी में होगी दोस्तों आज का इस वीडियो आपको कैसा लागा मुझे प्लीज कमेंट कीजिए ऐसे मोटिवेशनल वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल मोटिवेट मी को सब्सक्राइब करना ना बूलि दोस्तों चिंगारे हम सब में होती बस एक आप की जरूर्द होती है जो हमारे जिंद्री को रूप्शन करते हैं अपना क्यान लगिए